बिल्कुल स्नो पैक्ड है। और फिलहाल ये टेंपल है जो कि अनएक्सप्लोर्ड। हमने अभी टनल का प्लान कैंसिल कर दिया है। देख सकते हो पूरा स्नो है, बिल्कुल वाइट डेजर्ट बना हुआ। Good morning guys, welcome back to the channel. जो अभी आपने नज़ारा देखा है पीछे वो मनाली का है और इस वक्त हूँ मनाली में। और जैसा कि आपने लास्ट ब्लॉग देखा होगा, हम दिल्ली से लेकर मनाली तक की जर्नी मैंने करी थी। मैं आज आपको जितने स्नो एक्टिविटी होते हैं और स्नो पॉइंट्स हैं जहाँ पे कि आप मनाली आ रहे हो फैमिली के साथ, फ्रेंड के साथ, तो आप उस जगहों को कवर कर सकते हो, वहाँ जाके अपना टाइम स्पेंड कर सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। स्नो में तैयार हो चुका हूँ मैं, अभी कुछ ही देर में मैं निकल रहा हूँ यहाँ से मनाली से Solang Valley के लिए। और देखते हैं सोलांग के आगे हम कहाँ तक जा सकते हैं बाई कार, क्योंकि अभी हालत उतनी अच्छी नहीं है, यहाँ पे काफ़ी Snowfall हुआ है तो रोड पे ब्लैक आइज वगैरह हैं, बट फिर भी प्रैक्टिकली आपको जाकर दिखाऊंगा कि कहाँ तक क्या चीज़ें पॉसिबल। सो उम्मीद करूँगा आप लोग इस पूरे ब्लॉग को वॉच करेंगे और ये ब्लॉग आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव, हेल्पफुल और एंटरटेनिंग होने वाला है। तो गाइस अभी गाड़ी को ना कोल्ड स्टार्ट कर दिया क्योंकि यार अभी देखो ज़्यादा ठंड तो यहाँ नहीं है मनाली में, बट यह है कि चलो नॉर्मल से तो ज़्यादा है ही। अभी कुछ यहाँ पे 2 या 3 डिग्री टेम्परेचर है। तो चले गाइस शुरू करें फिर। तो गाइस अभी निकल चुके हैं अपन मनाली से, देखो सब लोग साथ में आ चुके हैं। और अभी फ़िलहाल अपना प्लान वैसे तो देखो अटल टनल तक पहुंचने का है, बट यार श्योर नहीं है, देखते हैं अभी आगे सोलांग तक चलते हैं पहले, वहाँ पे एक्टिविटी वगैरह करनी है। और अगर सोलांग के आगे अगर रास्ता खुला रहा तो आप लोगों को अटल टनल तक लेकर भी चलेंगे इसी ब्लॉग के माध्यम से। तो ब्लॉग को पूरा देखना और ब्लॉग पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। खतरनाक वाला जाम है, मनाली से भी निकले हैं जस्ट, ये लेफ्ट साइड पे मॉल रोड है इस तरफ को, और सीधा जो आप देख रहे हो वो नज़ारा बिल्कुल ऊपर अभी अपन सोलांग की तरफ बढ़ रहे हैं।
सो गाइज, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, अगर आप कहीं भी अगर आप एक रोड ट्रिप प्लान करें तो आपकी गाड़ी में एक अच्छा म्यूजिक सिस्टम ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि ये आपको बोर होने से बचाए।
अभी SolangValley पहुंच चुके हैं अपन और ये सामने का नज़ारा देखो कितना ज़बरदस्त है। बट अभी यहाँ पे अपन रुक नहीं रहे हैं क्योंकि अपने ट्राई कर रहे हैं कि अभी जितना आगे जा सकते हैं। लाइक पता लगा है कि अभी यहाँ पे जो अटल टनल वाला जो रास्ता है ना उसको टेम्परेरीली अभी ये स्टार्ट किया गया है। सो हम ट्राई कर रहे हैं कि पहले एक बार वहाँ तक पहुँच जाएँ और उसके बाद इधर आके ना एक्टिविटी का जो भी यहाँ पे रहता है ना वो करने की कोशिश करेंगे। सो चलते हैं एक बार अटल टनल की तरफ और वहाँ पर देखते पहुँच गए तो बहुत अच्छा रहेगा, नज़ारा बहुत ही औसम होने वाला है वहाँ पे ना, एक नंबर। तो हमने अभी टनल का प्लान कैंसिल कर दिया है और लोकल टैक्सी का जो फेयर रहता है वो कुछ 4000 से 5000 रुपये चार्ज करते हैं, which is very मतलब हाई प्राइस यार। सोलांग से जो टनल का डिस्टेंस रहता है वो 10 से 12 किलोमीटर का रह जाता है, तो मुझे नहीं लगा कि वर्थ it है। ये लोकल जो Solang Valley में एक्सप्लोर होता है, जो चीज़ें आप कर सकते हो वो आपको दिखाता हूँ। और यहाँ पे एक्टिविटी भी करने वाले हैं, जो मेरे साथ फ्रेंड्स वगैरह आए हैं वो लोग करेंगे, तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कैसे क्या हो रहा है, सारी चीज़ें आपको बताता हूँ, ब्लॉग में बने रहना। स्नो वगैरह में आ रहा हूँ ना, मतलब मनाली की तरफ या किसी भी जगह जा रहे हो जहाँ पे स्नो में आप टाइम स्पेंड करने वाले हो, तो भाई सन ग्लास लेकर जरूर आना, क्योंकि इससे जो स्नो के ऊपर जो सन का जो एक्सपोजर होता है बहुत ज़्यादा होता है, मतलब आपकी आंखों पे बहुत ज़्यादा उसका इम्पैक्ट आता है। तो बिल्कुल बिल्कुल ये नेसेसरी आइटम है, ये आपको लेकर आना ही है। अगर आप देख सकते हो पूरा स्नो है, बिल्कुल वाइट डेजर्ट बना हुआ है इस टाइम पे Solang Valley, और ऊपर पीक्स पे भी स्नो है, नीचे भी स्नो है, हर तरफ स्नो ही स्नो है। तो काफ़ी अच्छा नज़ारा है। और यहाँ पे बाइक राइड वगैरह भी होती है, जो स्की यहाँ पे एक्चुअली Skiing का ग्राउंड है ये, यहाँ पे Skiing वगैरह लोग कर रहे हैं। और सामने से वो देख रहे हो कि यहाँ पे ये पैराग्लाइडिंग का भी पॉइंट यहीं पे है। तो यहाँ पे मतलब मल्टीपल चीज़ें हो रही हैं, जो भी आपको करना पसंद है या जो भी आप करना चाहते हो वो आप कर। सो गाइज अपन उस जगह पे आ चुके हैं जहाँ पे अभी एक्टिविटी वगैरह यहाँ से स्टार्ट करेंगे। और एक्टिविटी का जो पैकेज हमने लिया है वो आंटी से लिया है। मैं आपको अभी आंटी से इंट्रोड्यूस कराता, बात करवाता हूँ। आंटी अब बताओ आप क्या क्या सर्विसेज देते हो?
हमारे यहाँ बेटा ड्रेसेस मिलता है, Skiing मिलता है, जिप लाइन मिलता है, ट्यूब राइडिंग मिलता है और ट्यूब टायर वाला होता है एक स्लाइड, हाँ जी, एक ट्यूब राइड रहता है, एक ATV bike रहता है।
ठीक है, क्या कौन सा राइड बोला आपने? टायर वाला, ओके ओके, हाँ हाँ ओके। तो इसका प्राइस वगैरह भी थोड़ा थोड़ा बता दो।
ATV bike का शॉर्ट राइड रहता है, वो थोड़ा कम भी हो जाता है। जो यहाँ से अंजनी महादेव मंदिर के लिए जाते हैं उसका रहता है 1500 तक कपल का, दो आदमी का 1500 रहता है।
हाँ हाँ, कपल का, ठीक है ठीक है,
हाँ जी। तो जो हमारी ड्रेसेस होती है ये 250 की रहती है पर person, 250 with shoe and dress.
पर पर्सन, ठीक है
तो जो आपका ये Skiing रहता है 500 पर पर्सन।
ठीक।
जो जिप लाइन रहता है इसका भी 500 पर पर्सन रहता है। अगर आते हैं तो कॉम्बो में लेते हैं तो थोड़ा थोड़ा हमारा डिस्काउंट रहता है इसमें।
आंटी ने जो इन्फॉर्मेशन दिया है होपफुली आप लोगों के लिए ये हेल्पफुल रहेगा और डेफिनेटली ये सर्विसेज भी अच्छी रहेगी। अभी हम भी इनसे सारा पैकेज ले चुके हैं और अभी स्टार्ट करने वाले हैं, तो अपना एक्सपीरियंस आप लोगों को शेयर करते हैं और फिर करते हैं ब्लॉग को continue. So guys almost we have done, अपने ड्रेस वगैरह ले लिए हैं सब लोगों ने, अभी बस ड्रेस पहन रहे हैं और इसके बाद यहाँ से स्टार्ट करते हैं जर्नी। अंजनी महादेव एक टेम्पल है यहाँ पे, वहाँ तक अभी अपन जाने वाले हैं और वो भी जाने वाले। कौन सी बाइक में जाएंगे अपन, क्या बोलते हैं? ATV bikes हैं जो कि एडवेंचर बाइक है और उसके अंदर दो बंदे बैठ सकते हैं। दो बंदों का जो कॉस्ट है वो 1500 रुपये का है। और बाकी अगर आप इस ब्लॉग को देख रहे हैं, मेरे चैनल का नाम लेकर आएंगे तो आपको डिस्काउंट यहाँ पे मिल जाएगा ठीक ठाक, मतलब वो डिपेंड करता है जब आप आओगे जब। सो फिलहाल अभी चलते हैं ऊपर और फिर वहाँ से बढ़िया सा ड्रोन शॉट भी लेंगे।
नहीं, अच्छा तो भाई इस तरह की जो बाइक है ना, देख रहे हो, इसमें 4 व्हील है और काफ़ी हैवी बाइक्स होती हैं। तो इसके साथ अभी अपन जाने वाले हैं मंदिर तक, टेम्पल तक, और वहाँ से डेफिनेटली जो व्यू होगा ना बहुत ही ऑसम होने वाला है, क्योंकि काफ़ी अच्छी हाइट पे है ना, और मुझे लगता है एक अनएक्सप्लोर्ड सा जगह है। तो चलते हैं वहाँ पे। अपनी जर्नी स्टार्ट हो चुकी है अपने बाइक पे, देख सकते हो आप, फर्स्ट क्लास और फुल ऑफ रोड रहने वाला है ये जो है। अभी पहुंच चुके हैं अपने अंजनी महादेव मंदिर पे, यहीं तक ये बाइक आती है और अभी मंदिर पे चलते हैं, फिर आपको वहाँ का एक बार व्यू दिखाते हैं। वैसे ये राइड बहुत ही अमेजिंग था भाई, काफ़ी एडवेंचरस राइड था, सो आप लोग भी इंजॉय कर सकते हैं इस राइड। गाइस पहुँच चुका हूँ मैं अंजनी महादेव मंदिर, मेरे पीछे आप देख रहे होंगे अभी इस वक्त। तो यहाँ का नज़ारा बहुत खूबसूरत है, लैंडस्केप बहुत ही ज़बरदस्त है। ये देखो, मैं आपको सराउंडिंग में एक बार दिखा देता हूँ। भाई साहब इतना अल्टीमेट व्यू है ना, इतने ऊंचे ऊंचे माउंटेन्स हैं और बिल्कुल स्नो पैक्ड है अभी ये जगह, बिल्कुल स्नो पैक्ड है। और फिलहाल ये टेम्पल है जो कि अनएक्सप्लोर्ड है अभी तक, क्योंकि यहाँ पे बहुत कम लोग आते हैं और इस वेदर में यहाँ आना तो भाई साहब अल्टीमेट है, अल्टीमेट हो गया। हमारी जर्नी काफ़ी अच्छी रही, मतलब ये जो SolangValley हमने अभी जो एक्सप्लोर किया ना वो अल्टीमेट है भाई। अभी यहाँ पे एक ड्रोन शॉट लेते हैं, फिर दिखाते हैं आप लोगों को। तो फ्रेंड्स अभी निकल रहे हैं अंजनी महादेव से अपने फिर से बाइक पे, एडवेंचर बाइक पे, और यहाँ तक का जो जर्नी रहा उसका एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया रहा, एक नंबर रहा। सो भाई साहब फाइनली आ चुके हैं अपनी गाड़ी में। पूरा जो आज का यहाँ का जो प्लान था सारी कंप्लीट कर लिए है और आ चुके हैं फिलहाल पार्किंग में। मैं बैठा हूँ इस टाइम गाड़ी में क्योंकि मुझे बहुत ठंड लगने लगी थी यार। बाहर जो है ना हवा बहुत तेज़ चल रही है, तो मैंने कैप वगैरह भी डाल दिया है क्योंकि यार उससे ना सर में दर्द वगैरह स्टार्ट हो जाता है। अगर आप ठंड को नज़रअंदाज करोगे ना तो फिर आपकी तबीयत खराब होने में ज़्यादा देर नहीं लगती पहाड़ों में। सो फाइनली जर्नी, आज का जो प्लान था, आज का जो दिन था बहुत अच्छा रहा। हमने बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लोर करी, आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ों को कवर भी किया है। तो उम्मीद करूंगा ये ब्लॉग आप लोगों को पसंद आएगा, और अगर पसंद आएगा तो आप अपनी तरफ से चैनल वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, फ्रेंड है, दोस्त है आपकी फैमिली में, इसको शेयर कर देना। चलो गाइस फिर मिलते हैं आप लोगों से कल अगले नए ब्लॉग में। Till then thank you for watching this blog, bye.